हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफ्टेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ पतन की डोर किस के हाथ में कराची में आक्चन और सस्पेंट से भरपूर सियासी पिल्म जारी पार्टी में पूट पढ़ने के बाद फारुक सतार और आमिर खान ग्रुप के अपने अपने अजलास क्या होने जा रहा है सब को दी एंड का इंतजार कामरान टिस्टोरी सोने के ताजर नाकाम सियासित दान M.P.A का एलेक्शन हारे लेकिन मताहिदा का दिल जीत गए राबता कमिटी में जेपटी कर्वीनर बने सेनेट के टिकेट पर मौतली की रसीद कट गए पारु सतार साब का रोल है तो क्रिकेट के मैच में बारवे खिलाडी का होता है उसका काम होता है सिर्फ फिल्डिंग करना एक अच्छी फिल्डिंग करके अपना रोल अदा करना बारवा खिलाडी कैसे कप्तान बन सकता है नामुमकिन सी बात है क्या आप एक बारवें खिलाडी होकर आप कप्तान बनने की ख्वाइश रखें ना मुम्किन है तो यही एमकेम का अलमिया है चलो चलो पी-स-पी में चलो रजा हारू ने एमकेम में फूर्ट पर फेशकश कर दी जिस एमकेम की बात की जा रही है वो कप की खत्म हो चुकी फारुक सितार को बारवा की लाड़ी करार दे दिया एमकेम फाकिस्तान में तूट तूट वजीर आला सिन्न ने भी जरब लगा दी जिनका आपस में एक तफ़ाक नहीं अवाम के मसाइल क्या हल करेंगे मुराद अली शाह की गुफदू किसी जमात में एक तलाफात के हक में रही खुशी शाह की राए मुर्दान की ननी अस्मा के कफिकेश में बड़ी पेश्रफ तरिंडे का पता चल गया 145 सैंपल्स में से एक शक्स का डिन अ मैच रिपोर्ट शबर पक्तुमखा के हवाले वजिर कानून पंजाब की तद्दी जैनप के कातल पर कानूनी शिकंजा सक्त इमरान मजीद साथ बच्च्चियों से ज्याती और गत्ल केस में भी नाम्ज़द इंसदादे देश्चत गर्दी अदालत में पेशी तीन रोजा जिस्मानी रिमान पर पुलिस के हवाले आसमा कतल केस पर बड़ी अदालत लगी सेकेट्री अदाख लाखेवर पक्तुन खौर पबाद चौधरी सुप्रीम कोर्ट तलब तरीक इनसाथ के जिलही सदर शामिले तफ्टीश क्यों नहीं अपनी चीज बहुत अच्छी और दूसरों की बुरी चीज चस्टिस के रिमान पाता मेर सेनेट अलेक्शन की रह में हाइल आखरी रुकावट भी दूर सदर ने अलेक्शन आक्ट नाफिस करने की मनजूरी दे दी इंतिखाबात का शेडियूल आज जारी होगा तमाम मकदमाद का डट कर सामना करेंगे नवाज शरीफ का कानूनी जंग में पीछे हटने से इंकास अवामी अदालत ने नाएहली मुस्तरत कर दी मेंडेट छीनने का सिल्खला अब बंध होना चाहिए साबिक वजीराजम की पंजाब हाउस में कार्खुनों से गुप्तगो शरीफ खांदान के खिलाफ नए ब्रेफिंसिस नवाज शरीफ की सोल भी पेशी मर्यम नवाज और कैप्टिन डिटाइट सफदर भी हाजिर हुए वकील की अदम मौजूदगी पर समात मुल्तवी एतसाब अदालत ने कल फिर सलब कर लिया 2018 के इंतखाबात में उनकी बेनसाफियों जो हैं उनके साथ पाकिस्तान के अवाम इंसाफ करेंगे लिगी रहनमाओं के हरीफों पर लफजी वार अवाम 2018 में तही के इंसाफियों पर इंसाफियों परवेज रशीर की गुप्तगू पुटिक के पार्टी स्टुकर कर मोची गेट लहुर पहुंच गई वहां वैसे ही उतने लोग होते हैं जितने जलसे में थे कैप्टन रिटाइच सब्दर ने पीपल्स पार्टी को निशाने पर ले लिया स्टार्ट तो जुल्फकार अली बटो ने की थी और बड़ा दुख हुए है कि शहीद जुल्फकार अली बटो की पार्टी सुकर के मोची दर्वाजे तक आगी है इसका मतलब है कि आग बुझने को आए तो जरसी तेज होती है आसिप जर्दारी और आयान अली में एक चीज़ मुश्टरिक ब्रीफ केस आबिच शेर अली का एक और स्यासी हमला साबिक सदर की लंदन और प्रांस में जाएदादों का भी धावा मिया साब एक दोर वो था जब कापे में बुझ बरे हुए थे आज अदालत जो सबसे बड़ी उची अदारा है वहां भी PCO के बुझ बरे हुए है मिया नुआ शेरीम इनकों निकालो ये इसी तरह बदन साबी करेंगे तोही ने अदालत केस तलाग चौधरी सुप्रीम कोर्ट पेश वकील करने के लिए तीन हफ़ते की महुलत मांगी अदालत में इस्तदा मुस्तरत कर दी कि उना तीन माह या तीन साल दे रहें जिस्टिस एजास अफ़सल के रहें पंसे भरपूर स्यासी फिल्म जारी फूट पढ़ने के बाद दोनों ग्रुप्स के अलग-अलग इजलास होंगे ऐसे में सवाल ये है कि क्या होने जा रहा है ड्रॉप सीन का सभी को इंतजार है सेनेट इन्दिखाबाद की टिकेट ने एमक्यों में फूट डाल दी फारुक सतार की तरफ से कामरान टेस्टरी को सेनेट का टिकेट देने के मामले पर राबत कमेटी ने बगावत कर दी मताहिदा पाकिस्तान दो ग्रॉपस में तकसीम हो गई फारुक सतार की गयादत में पी आई बी और आमिर खान के गयादत में बहादर अबाद ग्रॉप बन गया दोनों ग्रॉपस ने आज लहदा लहदा इजलास तलब कर लिया है सेने दिखाबाद की टेकेट में फूट डाल दी है कामरान टेसोरी को सेने टेकेट देने पर राबत कमेटी की बगावत सामने आई है गैर आईनी इजलास बुलाकर नजम जब्द के खिलाफ वर्जी की गई ये कहना था फारुक सतार का जबके दूसरी जानब से कहा गया कि फारुक सतार अगर पार्टी छोड़ना चाहेंगे तो पार्टी कुछ नहीं कर सकती खालिद मकबूल सिद्धी की मीडिया से बात कर रहे थे कराची की सियासत में फिर हल चल मक्यम पाकिस्तान सेनिट के टिकिट पर दो ग्रूपों में तक्सीम हो गई वामला उस वक बढ़ा जब फारुक सतार ने कामरान टिस्धी को सेनिट का टिकिट देने पर इसरार किया राबता कमेटी ने फैसरा मानने से इंकार कर दिया और कामरान्टेسोरी की छे माह के लिए रूकणियत मौद्दकर दी गए पार्टी रहनमा खालिद मकबूल सिदीगी कहते हैं कि राब्ता कमीटी की मुखालफत के बाद फारुक सतार भी कामरान्टेसोरी को सेनेट का टिकेट नहीं दे सकते राबता कमीटी के किसी रुपन को कन्वीनियर या डेपिटी कन्वीनियर हटाया नहीं जा सकता फारुक सतार पार्टी छोड़ना चाहेंगे तो पार्टी कुछ नहीं कर सकती अब घरों से नहीं चलती नवे फीसद से जाइब राबता कमीटी ने फैसला किया है कि कमरान टिसोरी भाई अब राबता कमीटी के मेंबर नहीं है इस सुरते हाल पर फारुक सतार का भी सकत रदे अमल देखने को मिला एतजाजन ना सिर्फ इजलास छोड़कर चले गए बलके मौफी ना मांगने पर गुमरा अफराद के साथ चलने से भी इंकार कर दिया कहते हैं राबता कमीटी का गयर आईनी इजलास बुला कर नजमों जब्त की खिलाफ बर्जी की गई में मैं बच्चा हूं 35 बरस के खित्मात याद रखी जाएं कारकुनों का इजलास बुला लिया बहादर अबाद बालों को जलसे का चेलिंज भी दे दिया खेराईनी इजलास अगर बे अख्तियार और डमी सरबरा चाहिए तो फिर मुझे ऐसी सरबरा ही मनजूर नहीं है पंद्रा महीनों से मुझे एक एक फैसला हर फैसला कराने में हर एक की अगर मिन्नत समाज़त करनी पड़े है तो फिर ऐसा सरबरा काएगा सरबरा फूट पढ़ने के बाद MQM की इस फिल्म का ड्रॉप सीन क्या होता है सब को इंतजार है कामरान टिसोरी कौन है सोने के ताजिर मगर नाकाम सियासतदान MPA कालेक्शन हारे लेकिन मतहिदा का दिल जीद का है रापता कमीटी में डेपिटी कन्वीनियर बने सेनेट की टिकेट पर मौतली की रसीद भी कट कई MQM पाकिस्तान में दरार का बाइस बनने वाले कामरान टिसोरी ने मतहिदा में कब शमूलियत इक्तियार की वो सोने चांदी के ताजर और बिजनसमैन भी है और उनका स्यासी केरियर देखिए इस रिपोर्ट में कामरान टिसोरी पेशे के लिहास से बिजनसमैन साबक वजीर आला सेंद और बाब गुलाम रहीम के गयर एलानिया मुशीर रहे मुस्यम्रीक फंक्शनल में भी कुछ हरसा बुजार कामरान टिसोरी फरवरी 2017 में मुद्धा पाकिस्तान में शामिल हुए चन्द माँ बाद कामरान टिसोरी को सेंदसमैन के नशिस्ट 114 के जिमनी इंतखाब में मुद्धा का उम्मीदवार बनाया गया लेकिन वो नशिस्त जीत ना सके जिसके बाद कामरान टिसोरी राबिता कमेटी मुकरर किया गया जिमनी इंतखाब के दो माँ बाद ही अक्तूबर में कामरान टिसोरी राबिता कमेटी की डेपटी कन्वीनर बन गए कामरान टेसोरी MQM में शामिल होने वाले उन चंद खुशनसीब अफराद में से हैं जिनोंने ओधों की मनाजिल तेजी से खलागी राबिता कमेटी की जानब से कामरान टेसोरी की शदीद मुखालिफत के बावजूद उन्हें इस ओधे पर बरकरार रखा गया दिसंबर 2017 में कामरान टेसोरी पार्टी रहनुमाओं के रवये से नाराज होकर घर बैट कर नाराजी दूर करने डॉक्टर फारूक सतार की वालदा और एहलिया उनकी रहाइश गागनी जिसके बाद डॉक्टर फारूक सतार ने उन्हें घर जाकर मनाया 15 दिसंबर को कामरान टेसोरी फिर एमक्यूम पाकिस्तान के लिए काम करने लगे डेर माँ बाद सेनेट इंतखाब में उम्मीद्वारों के इंतखाब के मौामले पर कामरान टेसोरी पर सबके इختलाफात हो गए डॉक्टर फारूक सतार कामरान टेसोरी को उमीदवारों की लिस्ट में चौथे नमर पर रखने की खाहिश मन्द हैं जबके राबिता कमेटी ने मुत्विका तौर पर शबीर खायम खानी के नाम को हत्मी शक्ल दी है मतहिदा रहनमा फारूक सतार ने अपने तजवीज करदा सेनेट उबीदवार को मौत्तल करने वाली राबता कमिटी को ही मौत्तल कर दिया MQM में गयादत के बहरान ने सर उठा लिया कौन असल लीडर किसकी माने कराची में सियासी खिचड़ी पकने लगी है कराची से जनम लेने वाली पार्टी MQM को तोड़ने में MQM के अपने ही काफी है पहले MQM से MQM हकी की बनी फिर मुस्तफा कमाल की कायादत में पाक सरजमीन पार्टी ने MQM से राहे जुदा कर ली मतेहदा कौमी मूमेंट के पाउं पर कुलहाडी MQM के बानी ने खुद मारी और 22 अगस 2016 को मुल्क मुखालिफ नारे लगा कर पार्टी को दो हिस्सों में तोड़ दिया कयादत के बहरान से सर उठाया तो पतंग ने लंदन से जुड़ी डोर काच कर फारुक सतार के हाथ में देडाली लंदन वाले लंदन में रह गए और MQM पाकिस्तान ही असल MQM बन कर उपरी लेकिन बाद यहीं खत नहीं ही MQM पाकिस्तान और PSP में पेचा पड़ा और मतहदा की कई पतंगे PSP की चछत पराखिरें कराची की पाची में सियासी हनीमून उस वक्त आया जब PSP और MQM